पीहू का ऐसा सवाल सुनकर सारा और नील कन्फ्यूस लगने लगे। सारा ने पीहू से सवाल करते हुए कहां। पीहू, तुम इसे कैसे जानती हो? क्या तुम दोनों पहले मिल चुके हो? विराज के टावल वाली लड़की का किस्सा सारा और नील को पता नहीं था। सबको विराज की स्टोरी तो पता थी, लेकिन उस स्टोरी के फीमेर लीट का पता नहीं था। पीहू ने सारा के सवाल का जवाब देते हुए कहा। सारा दीदी, पहले से नहीं, आज ही मिले हैं। थोड़ी देर पहले, काफी इंट्रेस्टिंग मुलाकात थी। रोशेल पीहू की ये बात सुनकर एक्साइटिट हो गई। उसने मनी बनने कहा। वाओ, विराज ने क्या किस्मत पाई है। इतनी खुपसूरत, यंग और सकसफुल लड़की इसमें सामने से इंट्रेस्ट ले रही है। अब तो मुझे टाइम पास करने के लिए कोरियन ड्रामास देखने की कोई जरूरत नहीं है। किसे पता था कि बास बदलने से लाइफ का जॉनरा ही बदल जाएगा। जहां एक तरफ रोशैल विराज के लिए इतनी खुश हो रही थी, कोई था जो जल भुन रहा था। उसे इस सिचुएशन पर बहुत ही जलस फील हो रहा था। उसने विराज की तरफ देखते हुए दिल ही दिल में कहा। इसके पास ना मेरे जैसे ब्रैंडिट सूट्स हैं और ना ही कोई हैंसम लुक्स, फिर भी इसने भी किसी को पटा लिया है। वो भी कोई ऐसी वैसी नहीं, इसने तो डारेक्ट नैशनल क्रश सलिबरिटी को पटाया है। अब तक विनी के साथ मेरी एक डेट भी नहीं हुई है। पीहू ने तुमसे कुछ पूछा, उसके क्वश्चन का जवाब दो। अब जब उसकी सारा मैम ने उससे कहा था, विराज के पास कोई दूसरा आप्शन नहीं बचा। उसने पीहू की तरफ देख कर कहा। मैं विराज देखशित, नाइस टू मीट यू। विराज ने फॉर्मालिटी के तौर पर कह तो दिया था, लेकिन उसके चहरे को देखकर ऐसा पिल्कुल भी नहीं लग रहा था, कि उसे पीहू से मिलकर खुशी हुई थी। कुछ देर सारा से बात करने के बाद पीहू ने सब के साथ डिनर भी किया। वापस जाते वक्त उसने सारा से उसका कॉन्टेक्ट नंबर भी मांग लिया। सारा को पीहू से मिलकर इतनी खुशी हुई कि उसने तुरंथ ही पीहू के साथ रोहन, रोशेल और विराज का चैट ग्रूप भी बना लिया। सारा को गुडबाई कहते हुए पीहू ने उससे कहा। दीदी, आप मेरा कॉन्टेक्ट नंबर सेफ करके रखना, किसी पता कब आपको मेरे हेल्प की जरूरत पढ़ जाए। गुड़ नाइट, विश्टु सी यू सून। और फिर अपने हाथ वेव करते हुए पीहू अपनी मैनेजर के साथ वहाँ से चली गई। जाने से पहले उसने विराज को स्माइल के साथ एक फ्लाइंग किस भी दी। ये सब होते हुए देखकर सब विराज को चड़ाने लगे। सारा ने भी सब को वहाँ से निकलने को कहा, लेकिन इस से पहले कि सब अपने घर जाते, सारा ने उन्हें मैसेज करके ए-स ग्रूप्स में मिलने को कहा। कार में बैठे हुए नील ने सारा से कहा और वी मान ने मुझे सेटरडे को मिलने के लिए बुलाया है वो कह रहे थी कि वो मुझे तुम्हारे सीक्रिट्स बता सकती है अब बताओ कि तुम मुझे तुम्हारे सीक्रिट्स बताओगी कि मैं उससे पता करूँ नील के बात करने में एक मस्ती भरा अंदास था सारा ने भी उसी स्टाइल में जवाब दिया सारा ने नील से कहा अब मैं बिचारी क्या कर सकती हूँ पूछ लो जो पूछना चाहते हो क्या मेरे पास कोई दूसरा आप्शन है सारा के ऐसे शब्द सुनकर नील हसने लगा बाते करते हुए वो दोनों कब एस ग्रूप्स पहुँचे उन्हें पता ही नहीं चला कुछी देर में सब सारा के ओफिस में थे रोहन ने विराज से पूछा तुम उस उर्वी और सारा के बीच के पंगे को कैसे जानते हो पार्टी में इतनी देर इंजॉई करने के बाद अब सब को एक इंपोर्टेंट इशू सॉल्फ करना था विराज ने रोहन के सवाल का जवाब देते हुए कहा वो मैं सारा मैम के कॉलेज में ही था और उर्वी मान मेरी और सारा मैम की सीनियर ही थी उन्हें जूनियर्स की रैगिंग करने में मज़ा आता था विराज की ये बात सुनकर अब सब कहानी सुनने में इंटरेस्टेड लगने लगे रोशेल ने विराज को बीच में ही इंटरप्ट करते हुए पूछा क्या उस उर्वी मान ने हमारी बार्वी को भी अपना टार्गिट बनाया था रोशेल की इस सवाल से नील सारा के लिए परेशान लगने लगा विराज ने अपनी बात को कंटिन्यू करते हुए कहा नहीं ऐसी बात नहीं है जब सारा मैम ने कॉलेज जॉइन किया विराज अचानक रोग गया रोहन ने उससे कॉश्चन करते हुए पूछा तो फिर उनकी दोस्तिय से दुश्मिनी में कैसे बदल गई यही सवाल नील और रोशेल के बनबे भी था विराज ने सब की क्यूरियोसिटी को देखते हुई अपनी स्टोरी को आगे कंटीनियो किया उस दिन हमारे कॉलेज का एन्वल फंक्शन था सारा मैम के किसी क्लासमेट ने पूरे कॉलेज के सामने एक वीडियो प्ले किया उस वीडियो में उर्वी उसके फ्रेंड्स के साथ टूथ और डियर खेल रहे थे तब उर्वी ने डियर के तौर पर सारा मैम के साथ दोस्ती करके उन्हें ड्रग एडिक्ट करने का डियर एकसेप्ट किया था सारा मैम को ड्रग एडिक्ट साबिट करने के बाद वो उन्हें कॉलिट से निकलवाना चाहते थे जब ये बाद सारा मैम को पता चली वो बहुत हर्ट हो गई सबको लगा कि वो रोएंगी, तमाशा करेंगी लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया इस पॉइंट पर विराज की बात सुनकर हर कोई शौक्ट था चैरी तो सुबकते होए रोनी लगी रोशेल ने उसे टिशूस देते होए काम डाउन किया इस बार नील ने विराज से कहा लेकिन इस बात के लिए तो उर्वी को सारा से माफी मागनी चाहिए तो फिर वो सारा से नफरत क्यों करती है रोहन ने भी नील की इस बात पर हामी भर दी विराज ने नील के पॉइंट को एक्स्प्लेइन करते होए कहा सारा मैम ने उनके साथ जो हुआ उस बात को तो भुला दिया लेकिन फिर एक बार उन्होंने देखा कि उर्वी ने किसी भुडी लड़की को एक्साम देने से रोक लिया था उस लड़की का पूरा करियर उस एक्साम पर डिपेंड करता था सो सारा मैम ने उर्वी की कम्प्लेंट कर दी उन्होंने सभी पॉसिबल एविडेंसिस को कलेक्ट करके प्रिंसिपल को दिखा दिया और उसके बाद उर्वी को रस्टिगेट कर दिया गया उस दिन के बाद हम मेंसे किसी ने भी उर्वी को नहीं देखा कुछ लोगों ने कहा कि वो अपनी डिगरी कंप्लीट करने के लिए अबरॉट चली गई बट उसके तरफ से कोई खबर नहीं थी और आज तीन सालों के बाद हमने उसे मिस्टर मान की बेटी की हैसियत से देखा ये बात सुनकर सभी का मुँ खुला का खुला रहे गया सारा के ऐसे एडवेंचरस पास्ट को किसी ने एक्सवेक नहीं किया था रोशेल ने शौक धोकर कहा क्या ये सच में किसी फिल्म की गहानी है लाइक लिटरली दो दुश्मन इस तरह सामने आये है आफकोस वो उर्वी सारा को बरबाद करने के लिए बेचैन होगी रोशेल जब अपनी बात कह रही थी सारा अपने ओफिस में आई वो कंफोटेबली कुछ सोचना चाहती थी तो इसलिए वो चेंज करने गई थी सबके शौक्ट एक्सप्रेशन्स को देखकर सारा ने पूछा कुछ हुआ है क्या? ऐसा मूग की बना रखा है? रोहन ने जैसे ही सारा का ये सवाल सुना उसने सारा के दोनों कंधों को पकड़ लिया उसने ओवर्रियाक्ट करते हुए सारा से कहा क्या जब तुम्हें उस ओर्वी का सश पता चला तुम बहुत डर गई थी? आफ्टर ओल वो तुम्हें ड्रक्ट अडिक्ट बनाना चाहती थी जब सारा ने रोहन की कही ये बात सुनी उसे रियलाइस हुआ कि विराज ने उन्हें सब कुछ बता दिया होगा सारा ने फिर अपने कंधे उचकाते हुए रोहन से कहा उसमें डरने जैसा क्या था? हाँ, मुझे थोड़ा बुरा लगा कि वो मुझे बेबकूफ बना रही थी बट मैं ऐसी छोटी-छोटी चीजों को माइन नहीं करती सारा की कही ये बात सुनकर सब दंग रहे गए रोशेल ने सारा को कॉम्प्लिमेंट करते हुए कहा बार्बी, तुम सिर्फ खूबसूरत और अकलमंद ही नहीं, बहुत ब्रेव भी हो सारा को रोशेल का कॉम्प्लिमेंट बहुत एग्जाजरेटिंग लगा उसने दिल ही दिल में कहा अगर ये लोग इस बात के लिए इतना इमोशनल हो रहे हैं तो तब क्या होगा, जब इन्हें मलिक सरकार के बारे में पता चलेगा अपने आप से ही बात करते हुए सारा ने चैरी की तरफ देखा रो रो कर उसकी आँखे लाल हो गई थी सारा ने उससे कहा चैरी, इस बात में रोने जैसा कुछ भी नहीं है बहुत लेट हो रहा है, एक काम करो मेरे ड्राइबर से कहो, वो तुमें घर ड्रॉप कर देगा चैरी के वहाँ से जाने के बाद सारा सीरियस हो गई अब हम सिर्फ अपने आप पर ही डिपेंड कर सकते हैं और फिर सब सारा के साथ उनके आगे के प्लान्स पर डिसकस करने लगे बातें डिसकस करते हुए एक घंटा कब बीद गया, किसी को पता ही नहीं चला सारा ने फिर अपने प्लान के नतीजे पर पहुँचते हुए कहा तो फिर ये तैरा हा कि सैटर्डी को जब नील उर्वी से मिलने जाएगा हम रोजवूड रिजॉर्ट का एडविटाइजिंग केंपेंड लाँच कर देंगे सारा के इस वेल और्गिनाइस्ट प्लान को सुनकर सभी सेटिस्फाइड लगने लगे अपने सामने ही लगी वॉल क्लॉक को देखकर सारा घर जाने के लिए तैयार हो गई उसने सबसे कहा चलो निकलते हैं, हमेकल आफिस भी आना है सारा की बात सुनकर सब अपने अपने घर जाने लगे रोशेल ने रोहन से कहा अब बहुत रात हो गई है, तुम मुझे घर तक ड्रॉप कर दो रोहन ने रोशेल के बात पर हामी भर दी उसने अपने सेल्फ लविंग अंदाज में कहा हाँ, हाँ, मेरे जैसा जेंटलमेन कभी किसी लेडी को मना नहीं करता रोहन की ये बात सुनकर सब उसे सर्कास्टिक लुक में देखने लगे तब ही नील ने उसे टॉंट करते हुई कहा हाँ, भाई, इसी चक्कर में लोग तुम्हें प्ले बॉई के नाम से जानने लगे है जैसे ही नील ने अपनी बात कही, सारा और रोशेल खिल-खिला कर हस पड़े तो विराज अपना मूँ छुपा कर हसने लगा रोहन नील को कुछ भी कह नहीं सकता था तो इसलिए उसने अपनी कार की कीज ली और सारा के ओफिस से बाहर चला गया रोशेल उसे फॉलो करने लगी विराज जाही रहा था कि सारा ने उसे रोक लिया उसने विराज से रिक्वेस्ट करते हुए कहा मेरा ड्राइवर वापस आ गया होगा तुम प्लीज मेरी कार में चले जाओ मैं आज तुम्हारी बाइक से घर जाना चाहती हूँ विराज सारा को मना नहीं कर सकता था तो इसलिए उसने सारा को अपनी बाइक की कीज दे दी और उससे कहा संभाल कर जाएगा और प्लीज घर पहुँचने के बाद मुझे मैसिज कर देंगी तो मैं रिलीवड रह पाऊंगा सारा ने उसकी बात पर हामी भरी और नीचे जाने लगी नील ने सारा और विराज का ये कान्वजेशन सुन लिया उसने विराज से पूछा क्या सारा बाइक चला लेती है नील का ये सवाल सुनकर विराज को वो दिन याद आ गया जब सारा ने पहली बार उसे पीछे बिठा कर बाइक चलाई थी विराज ने नील को सारा का जवाब देते हुई कहा चलाने का तो नहीं पता भगा ज़रूर लेती है और अपनी बात कहे कर विराज जाकर सारा की कार में बैठ गया नील को अभी भी सारा के लिए चिंता हो रही थी तो उसने सारा को फॉलो करने का फैसला किया उसने अपनी कार का एंजन ओन किया और सारा को फॉलो करने लगा उसने अपने आप से ही बात करते हुई कहा क्या इस लड़की को इतना कूल होने की कोई जरूरत है 23 की एज में एक successful business woman होना हर परेशानी को चुटकियों में हल करना दरावनी situations में भी normal behave करना और अब ये बाइक भी चलाना ये लड़की ऐसी है तो इसके parents तो super cool होंगे इसी तरह अपने आप से बाती करते हुए नील ने सारा को follow किया जब उसे तसल्ली हुई कि सारा safely अपने घर पहुच गई थी तब जाकर वो hotel जाने के लिए मुड़ा मुंबई शहर में किसी बंदरगाह पर करीम ने किसी के सिर पर बंदूग तान कर रखी थी उसे बस मलिक सरकार से एक इशारा मिलने की देर थी और छे की छे गोलियां उस आदमी के सिर के अंदर होती मलिक सरकार ने अपने किसी दूसरे आदमी से कहा जान को यहां लेकर आओ कुछे मिनिटों में वो आदमी जॉन को वहां लेकरा गया जॉन किसी वीलचियर पर बैठा हुआ था उसकी आखों में डर साफ नज़र आ रहा था मलिक सरकार ने जॉन के तरफ देखकर उससे सवाल किया क्या ये वही है जिसने तुम्हें अगवा किया था मलिक सरकार का ऐसा सवाल सुनकर जॉन उस आदमी को ध्यान से देखने लगा कुछ याद करने के बाद उसने हिचकिचाते हुए कहा आँ, वो ये उनी लोगों में से एक है उसका ये जवाब सुनने के बाद मलिक सरकार ने उस आदमी की तरफ गुस्से में देखा उन्होंने उससे पूछा क्या तुम कुछ कहने वाले हो या तुम्हारी जान लेनी है वो आदमी बहुत डरा हुआ लग रहा था उसने अपनी जान की भीक मांगते हुई कहा मैं कुछ नहीं जानता लेकिन बस इतना पता है कि इस मिशन के लिए बोस को बहुत सारे पैसे मिले थे मुझे छोड़ दो मैंने कुछ नहीं किया मलिक सरकार को झूट से बेहत नफरत थी उन्होंने उस आद्मी की आँखों में जूट की जलक देख ली थी उन्होंने करीम से कहा इसके पैरों में पत्थर बांदो और इसे पानी में फैंक दो ये मलिक सरकार के लोगों की जान लेने के तरीकों में से एक था अपनी बात कहकर वो उस बंदरगाह से कहीं दूर जाने लगे उसका कोई आदमी जॉन को अपने साथ ले गया और करीम ने वैसा ही किया जैसा मलिक सरकार ने उससे कहा था उसने बोट शुरू की और इस आदमी के पैरों में रस्सी से पत्थर बांदने लगा कुछ दूर जाने के बाद करीम ने बोट को रोग दिया और उस आदमी को पानी में भैंक दिया उसे पानी में डूपते हुए देखकर करीम ने कहा अगर तेरी किस्मत और तेरा इलम अच्छा होएगा ना तो मैं दूआ करता है कि तू बच जाए अगले दिन हमेशा कितारा अकबार, सोशल मीडिया और न्यूस चानल्स पर सारा और नील ही छाय हुए थे और अब तो सारा और नील की पॉपुलारिटी पहले से और भी बढ़ गई थी यंग्स्टर्स उनके कपल को काफी पसंद करने लगे थे उपर से सारा और नील की पीहु के साथ की एक पिक्चर भी सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही थी उस पिक्चर में वो तीनों गप्पे लड़ाते हुए नजर आ रहे थे और बहुत खुश भी लग रहे थे उस पिक्चर को बहुत सारे कॉमेंट्स और लाइक्स मिल रहे थे लोगों ने कॉमेंट करते हुए लिखा था क्या हमारी सूपरस्टार पीहू भी सारा और नील की फैन है तो किसी ने लिखा, नहीं नहीं, मुझे लगता है कि सारा और नील पीहू के फैन्स होंगे ये डिस्केशन इंटरनेट पर धूम मचा रही थी सारा और नील के कुछ फैंस ने अपना लॉजिक यूज किया और उन्होंने उस पिक्चर पर कॉमेंट करते हुए लिखा मुझे लगता है कि पिहू जायका इन रेस्टरॉंट की ब्रैंड अम्बैसेडर बनने वाली होगी वैसे मुझे ये कोलाबरेशन बहुत पसंद आएगी बहुत से लोगों ने ऐसे कई सारे कॉमेंट्स किये थे दूसरी तरफ एस ग्रूप्स में रोशेल जैसे ही आफिस आई उसने अपने इंस्टाग्राम एकाउंट पर लॉगिन किया वो इन सब कॉमेंट्स को एक एक करके पढ़ने लगी जब रोशेल ने वो सब कॉमेंट्स पढ़े उसकी आँखे चमकने लगी रोशेल को वो पढ़कर एक नया आईडिया आया उसने मन ही मन में कहा अगर सच में पिहू जायका इंट की ब्रैंड अम्बैसेडर बन जाए तो हम M.Corporations की उसकंदी चाल को सही जवाब दे पाएंगे रोशेल को जैसे ही ये आईडिया आया वो सारा को कन्विंस करने के लिए बहाने सोचने लगी तभी कोई रोशेल के आफिस में आया रोशेल को अपने आप में ही इतना खोया हुआ देखकर रोशन को एक शरारत सूजी वो दबे कदमों से रोशेल के पीछे गया और जोर से उसके कानों में चिलाया रोशन की इस हरकत से रोशेल इतनी डर गई कि वो भी चिलाने लगी वो जब अपनी चेर से गिरने वाली थी रोशन ने उसे संभाल लिया और वो रोशेल पर हसने लगा रोशेल ने अपने सीने को सहलाते हुए रोशन से कहा ये क्या था? मैं कुछ देर पहले हार्ट अटेक से मरने वाली थी रोशन ने फिर अपनी हसी को कंट्रोल किया और वोशेल से माफी मांगते हुए कहा ओके, I'm sorry वैसे तुम किस बारे में सोच रही थी? कि मैं आँ भी गया और तुम्हें पता भी नहीं चला? वोशेल ने जब रोशन का ये सवाल सुना उसने अपना मोबाइल रोशन के सामने बढ़ा दिया रोशन ने कनफ्यूज होकर जब वो पर्टिकुलर कामेंट पढ़ा उसकी भी आखें चमकने लगी उसने रोशेल के तरफ मस्ती भरी नजरों से देखा और उससे कहा वैसे ये आईडिया बहुत अच्छा है हम एक साथ पिहू की और सारा और नील की पॉपुलरिटी को यूटिलाइज कर सकेंगे रोशेल ने भी इस बात पर हामी भर दी और दोनों एक साथ बाते करने लगे कुछ देर के बाद रोहन और रोशेल ने मिलकर सारा से इस बारे में बात करने का फैसला किया सारा अपनी चेयर पर बैठी हुई थी और उसके ठीक सामने विनी बैठे हुए उसे घूरी जा रही थी सारा ने कुछ सेकंड्स पहले ही कल रात पार्टी में हुई हर बात विनी को बताई थी और अब वो पेशन्स के साथ विनी के रियाक्शन का वेट कर रही थी कुछ देर वेट करने के बाद भी विनी ने उससे कुछ नहीं कहा अब सारा से रहा नहीं जा रहा था उसने विनी से question करते हुए कहा So, अब तुम्हें क्या लगता है? मुझे क्या करना चाहिए? इस point पर finally विनी ने कुछ कहने के efforts लिए उसने सारा से कहा Look, अब वो तुझे और AS Groups को बरबात करने के लिए अपना हर possible move करेगी So, तुझे या तो उससे दो कदम आगे रहना चाहिए या फिर उससे सामने से challenge करना चाहिए विनी ने एक ही sentence में सारा की परिशानी हल करने का रास्ता दिखा दिया सारा ने फिर विनी की बात पर हामी भरते हुए कहा मैं तुम्हारी बात का मतलब समझ रही हूँ फैंक्स यार वैसे तू यहां मेरे office में क्यों आई है विनी ने जैसे ही सारा का ये सवाल सुना वो serious हो गई उसने सारा से सवाल करते हुए कहा देख पिछले तीन हफतों में जो कुछ भी हुआ मैं उससे process करने की कोशिश कर रही थी और एक बात मेरी ध्यान में आई नील एक बहुती काबिल और successful business man है तो फिर तेरे मरहूम बॉस ने सबकुछ अपने बेटी के नाम क्यों नहीं किया विनी के सवाल में logic था वो सारा की तरफ curious हो कर देखने लगी सारा को विनी का ये सवाल सुनकर अजीद सबर्वाल का लिखा खत याद आ गया उन्होंने उस खत में लिखा था प्रिंसेस मेरा बेटा नील भी एक business man है तुम्हें ये सवाल सता रहा होगा कि उसके बदले मैंने सब कुछ तुम्हारे नाम क्यों किया है नैचुरल सा सवाल है उसके लिए ये सिर्फ एक business ही होगा लेकिन AS Groups मेरी जिन्दगी भर की महनत है इस company के लिए मेरी feelings जितनी करीब से तुमने देखी है शायद ही किसी ने देखी होगी सारा ने इस बात को याद करते होए दिल ही दिल में कहा मेबी आप सही थे उल्ड मैन मैंने आपको AS Groups को किसी बच्चे के जैसे संभालते होए देखा है नील के लिए शायद ही उसके किसी common company के जैसी ही होती उसे इस feeling को develop करने में वक्त लगेगा सारा ने देखा कि अभी भी वेनी उसकी तरफ ही देख रही थी सारा ने उसे हस्ते हुई जवाब दिया शायद सबरवाल सर को लगा होगा कि मेरे लाइफ में ड्रामे की थोड़ी कमी थी इसलिए उन्होंने ये सब मेरे नाम कर दिया होगा सारा का ये जवाब सुनकर विनी ने अपनी आँखे रोल कर ली उसने फिर सारा से कहा रोहन की हार्ट बीट स्थेज होने लगी उसने अपने आप से ही कहा क्या दिन है आज विनी खुद मेरे सामने है कहीं ये मैं उसे इमेजिन तो नहीं कर रहा रोहन ने फिर अपने एक हाथ से दूसरे हाथ पर पिंच किया जब रोहन को दर्द का हैसास हुआ वो रिलीवट फील करने लगा अब तक विनी ने भी उसे नोटिस कर लिया था विनी ने रोहन से कहा हेई, तुम रोहन हो, राइट? गुद मॉनिंग रोहन को विश्वास नहीं हो रहा था कि विनी खुद उससे बात करने आई थी वो नर्वस फील करने लगा किसी फ्लर्टिंग एक्सपर्ट के लिए ये एक नई फीलिंग थी उसने हिचकिचाते हुई विनी से कहा हाँ, मैं, वो, रोहन, गुड मॉर्निंग विनी रोहन को ऐसे नर्वस देखकर हसने लगी उसने रोहन के कंदे पर हाथ रखते हुई कहा रोहन, इतना नर्वस क्यों हो रहे हो जैसे सारा मेरी फ्रेंड है, तुम भी हो रिलाक्स, मैं क्या कोई भूत लग रहे हूँ विनी को अपने आपको उसका फ्रेंड कहते हुए देख रोहन को बहुत अच्छा लगने लगा उसने विनी की बात पर नामे अपना सिर्ह ला दिया उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे विनी से क्या कहना चाहिए उसने फिर सोचा और विनी से सवाल करते हुई कहा तुम कहीं जा रहे हो, मैं भी बाहर ही जा रहा हूँ तुम कहो तो मैं तुम्हें ड्रॉप कर देता हूँ रोहन की इस ओफर पर विनी ने कुछ देर सोचा उसने सोचते हुए मन ही मन में कहा क्या करूँ, मैंना इसके साथ चली ही जाती हूँ, इतनी धूप में कोई टैक्सी मिलने के लिए बहुत वेट करना पड़ेगा, और इसने सामने से कहा है तो फ्री ही होगा विनी को कुछ सोचते हुए देखकर रोहन उसके आंसर का वेट करने लगा, विनी ने फिर हिचके चाते हुए रोहन से कहा अगर तुमारा कोई प्लैन नहीं हो तो तो फिर थैंक यू विनी का ये जवाब सुनकर रोहन बहुत खुश हो गया, उसने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि विनी इतनी जल्दी मान जाएगी उसने एक्साइटिट होते हुए दिल ही दिल में कहा येस, विनी मान गई, मैं बहुत साथा हैपी फिल कर रहा हूँ ये ड्राइव मेरी लाइफ बदल सकती है, तो इसलिए मुझे अच्छे से परफॉर्म करना होगा, कोई गरबर नहीं होनी चाहिए जब रोहन अपने आप से बात करने में विजी था, विनी उसके चलने का वेट कर रही थी उसने एक दुबार रोहन का नाम भी पुकारा, लेकिन रोहन किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था विनी ने एक आखरी कोशिश करने का डिसाइड किया, और रोहन के चेहरे के सामने अपना हाथ वेव करने लगी विनी के इस हरकत के बाद फाइनली रोहन रियालिटी में वापस लोटा उसने एलिवेटर की तरफ जाते हुए विनी से चलने को कहा दूसरे तरफ AS Groups के कैफे एरिया में नील ने अपनी सेकरेटरी चारला को कॉल किया कुछ देर तक बजने के बाद चारला ने कॉल रिसीव कर लिया उसने फोन की दूसरी तरफ से कहा नील सर, गुड आफ्टरनून नील ने बिना किसी फॉर्मालिटी के डारेक्ट पॉइंट पर आते हुए चारला से कहा मेरे लिए किसी की पूरी इंफॉर्मिशन निकलवाओ चारला एक बहुत ही ओबीडियन सेकरेटरी थी उसने नील से सवाल करते हुई कहा ओके सर, किसके बारे में इंवेस्टिगेट करना है नील सर? नील ने एक नाम कहा और कॉल डिसकनेक्ट कर दिया नील ने किसी और का नहीं, उर्वी मान का नाम लिया था कल राद जबसे नील ने विराज से सारा और उर्वी की कहानी सुनी थी वो अनीजी फील कर रहा था उसे सारा के साथ जो कुछ भी हुआ, उसके लिए बहुत बुरा लग रहा था उसने दिल ही दिल में कहा तो वो लड़की अब तक ट्रॉमा जहेल चुकी होती, लेकिन सारा एक बहुत ही सौर्टेट लड़की है, I adore her even more, डैट का AS ग्रूप्स को उसके नाम करने का डिसीजन बिल्कुल सही था विल की मीटिंग के बाद नील राद भर एक ही बात सोचता रहा, उसे इस बात की बेचे ने हुई थी, क्योंकि उसे लगा कि उसके डैड ने उसे एक कमपनी समभालने के लाइक भी नहीं समझा था नील ने उस राद बहुत शराब पी थी, उसे किसी प्रापरटी का लालश नहीं था, क्योंकि उसने अपनी मेहनत से बहुत कुछ कमाया था लेकिन उसे इस बात का दुख था, कि उसके डैट का उसके उपर ट्रस्ट नहीं था नील को याद आया, कि रोहन ने उसे समझाते हुए कुछ कहा था, जिसके बाद नील नॉर्मल हो गया था रोहन ने नील से कहा था, पार्टनर, तुमने उनके साथ कितना टाइम स्पेंड किया है अगर उन्होंने बच्पन से तुमें छोड़ दिया था, तो क्या कभी तुमने उनसे मिलने की कोशिश की तो मैंने लगता कि तुम अपने ही पॉइंट ओफ यू से कहानी को देख रहे हो, थोड़ा सोचो इस बारे में रोहन की इस बात को याद करते हुए नील के चहरे पर एक स्माइल छा गई, उसने दिल ही दिल में कहा शहर के ही किसी दूसरे कोने से भी यही दूआ भगवान जी के पास पहुची रोहन, जो विनी के साथ एक ड्राइफ का मज़ा ले रहा था, उसने भी यही कहा मेरा पार्टनर नहीं होता, तो मैं कभी भी मेरी सिंड्रेला से नहीं मिल पाता भगवान करे हर किसी को नील जैसा फ्रेंड मिले विनी अपने आपको रूड नहीं दिखाना चाहती थी, तो इसलिए उसने रोहन से कन्वर्जेशन शुरू किया विनी ने उससे पूछा, तुम क्या करते हो, मतलब मैंने सारा से सुना है कि तुम नील के बिजनस पार्टनर हो, लेकिन फिर भी बिजनस के अलावा तुमारे इंट्रेस्ट कौन से है अब ये रोहन के लिए किसी युनिवर्सिटी की एक्जाम से डिफिकल टेस्ट था, उसके एक गलत जवाब से विनी पर उसका गलत इंप्रेशन बढ़ सकता था, तो उसने कुछ सोचकर विनी के सवाल का जवाब दिया, उसने विनी से कहा, मुझे ट्रेवल करना पसंद है और मैं म्यूजिक में बहुत इंटरस्ट लेता हूँ। विनी उसके इस सवाल से सेटिसफाइट लगने लगी, उसने रोहन से कहा, मुझे भी ट्रेवल करना पसंद है और आइगेस तुम ज़रूर कोरियन म्यूजिक सुनते होगे, सही कहा न मैंने। रोहन विनी के इस जव उसने रोहन को लॉजिकली जवाब देते हुए कहा, तुम्हारा हे स्टाइल जिमिन जैसा जो है, आक्चली मुझे अलग-अलग लैंगुजिस पढ़ना अच्छा लगता है, तो मेरा एंटेटेन्मेंट भी इंटरनेशनल ही होता है, सो ना एक BTS फैन हूँ, आर्मी, ये नो वीनी का ये जवाब सुनने के बाद रोहन ने साइड में कार रोग ली, उसे अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था, वो मन ही मन किस्मत को कई बार थैंक्स कर चुका था, उसने वीनी से कहा, वी शेयर सेम चॉइस, मैं भी BTS का फैन हूँ, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि हमारी पसंद एक जैसी होगी, विनी ने उसके इस चाइल्डिश बट क्यूट परताव को एप्रिशेट किया, और रोहन के साथ BTS के बारे में डिसकस करने लगी, जब विनी उसे अपने ख हो रहा है कि मैं और मेरी सिंड्रेला हमारी शादी में डायनामाइट सॉंग पर डांस करने वाले हैं, अरे मैं तो बहुत दूर की बातें इमेजन कर रहा हूँ, अब ही इसमें थोड़ा वाक्त है, रोहन को अपने ही खयालों पर हसी आने लगी, और रोहन और विनी अपनी बातों में बिजी हो गए, दो पहर की शाम होने आई थी, और रोहन और विनी की पहली ड्राइफ पहले लंच में बतल गई थी, अगॉंडा बीच के किसी रेस्टरॉंट में लंच करने के बाद विनी और रोहन समुंदर किनारे साथ में वाक करने लगे, कुछ देर घूमने के बाद विनी का ध्यान टाइम पर गया, उसने रोहन से कहा, हमें अभी निकलना चाहिए, मुझी कुछ इंपोर्टन काम भी निप्टाने है, रोहन ने तुरंथ हामी भरते होई विनी से कहा, हाँ, मुझे भी ऑफिस जाना है, सारा वेट कर रहे होगे, और इस तरह दोनों रोहन की कार के पास जाने लगे, कार में बैठने के बाद विनी का सीट बेल्ट लगी नहीं रहा था, रोहन ने जब उस सीन को देखा, नैचरली उसका हाथ आगे बढ़ गया, रोहन को पता ही नहीं चला, कि वो कब विनी की साइड में बेंड होकर उसकी मदद करने लगा थ उसने विनी से कहा, तुम छोड़ो मैं करता हूँ, लेकिन जब तक उसका हाथ सीट बेल्ट को छूपा था, तब तक उसके होटों ने विनी के होटों को छो लिया था